हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने ही चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों, क्लास इलेवन फिजिक्स में आज अपना टॉपिक है प्रत्यास्था गुणांक किसे कहते हैं और प्रत्यास्था गुणांक के प्रकार। चूंकि दोस्तों प्रत्यास्था गुणांक तीन प्रकार के होते हैं, यंग प्रत्यास्था गुणांक, आयतन प्रत्यास्था गुणांक और दृढ़ता गुणांक। तो तीनों की परिभाषाएं समझेंगे, फार्मूले निकालेंगे, क्योंकि दोस्तों आगे चलकर व्यंजक में इनका प्रयोग होगा। तो चलिए देखते हैं प्रत्यास्था गुणांक क्या है। तो दोस्तों हुक का नियम जो आपने पढ़ा होगा उसी के अंतर्गत दोस्तों इसकी परिभाषा निकाली जाती है। हुक का नियम क्या दोस्तों कि प्रत्यास्था की सीमा के अंतर्गत जो प्रतिबल होता है विकृति के अनुक्रमानुपाती होता है। मतलब दोस्तों प्रतिबल जितना होगा वो किस पर डिपेंड करेगा, विकृति के। मतलब जितना विकृति होगा उतना ही प्रतिबल, या जितना प्रतिबल होगा उतना ही विकृति होगी, ठीक है। और दोस्तों उन दोनों पर हमने एक नियतांक लगाया था जिसे ई कहते हैं, और ई संकेत होता है दोस्तों प्रत्यास्था गुणांक का। यहां से फार्मूला कैसे निकाला था हमने कि प्रतिबल जो होता है दोस्तों समानुपाती होता है विकृति का, ठीक है। अब दोस्तों प्रतिबल, ये प्रतिबल है दोस्तों, जब हम समानुपाती हटाते हैं तो एक नियतांक लग गया और विकृति, ठीक है। और दोस्तों जब ई का मान निकाला तो आ गया प्रतिबल बटे विकृति, ठीक है। ये दोस्तों हुक का नियम था, तो उसी से परिभाषा आप लोग समझें कि प्रत्यास्था की सीमा के अंतर्गत प्रतिबल और विकृति के अनुपात को ही दोस्तों प्रत्यास्था गुणांक कहते हैं। प्रतिबल और विकृति के अनुपात को ही प्रत्यास्था गुणांक कहते हैं। अब प्रतिबल क्या है दोस्तों, एकांक क्षेत्रफल पर कितना बल लग रहा है उसे हम प्रतिबल कहते हैं। विकृति क्या है दोस्तों कि प्रारंभिक लंबाई में कितना लंबाई परिवर्तन हो रहा है तो विकृति होता है। जैसे आप किसी चालक तार पर बल लगाएं, खींचें, तो उसकी लंबाई में परिवर्तन हो जाती है दोस्तों, और उसकी लंबाई में वृद्धि हो जाती है, कमी हो जाती है, जो भी, तो परिवर्तन ही दोस्तों एक प्रकार से विकृति कहलाती है। तो दोस्तों प्रत्यास्था गुणांक तीन प्रकार का होता है, है ना। कौन कौन सा, यंग प्रत्यास्था गुणांक, आयतन प्रत्यास्था गुणांक और दृढ़ता गुणांक। अब दोस्तों यदि प्रत्यास्था गुणांक की मैं मात्रा की बात करूं तो प्रतिबल का होता है दोस्तों बल बटे क्षेत्रफल, बल बटे क्षेत्रफल, और विकृति का तो होते नहीं दोस्तों। तो बल बटे क्षेत्रफल दोस्तों मतलब न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ऐसा ही पद्धति में मात्रा की याद कर लीजिएगा, ठीक है। न्यूटन दोस्तों पर metre square, newton पर मीटर स्क्वायर होता है प्रत्यास्था गुणांक का आपका एसआई मात्रक। और दोस्तों आपको मिल जाएगा सीजीएस में डाइन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर, है ना। अब इसका विमीय सूत्र भी आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों जितना प्रतिबल का होगा एम एल की पावर माइनस वन, टी की पावर माइनस टू। इन सब चीजों को क्यों बता रहा हूं, क्योंकि दोस्तों ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछा जा सकता है और आपसे बनना चाहिए। तो चलिए पहले प्रकार में अब चर्चा करने वाले हैं यंग प्रत्यास्था गुणांक। यंग प्रत्यास्था गुणांक क्या है? तो दोस्तों बस थोड़ी थोड़ी से चेंजेस है, बाकी तो प्रत्यास्था गुणांक से संबंधित है कि प्रत्यास्था की सीमा के अंतर्गत अनुदैर्ध्य प्रतिबल और अनुदैर्ध्य विकृति के अनुपात को दोस्तों यंग प्रत्यास्था गुणांक कहते हैं। अनुदैर्ध्य प्रतिबल और अनुदैर्ध्य विकृति। अब दोस्तों मैंने तीन प्रकार से प्रतिबल और तीन प्रकार की विकृति, इसका मैंने एक वीडियो बनाया था, प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा, और उनके सारे डिफिनेशन भी बताया था और सूत्र भी निकलवाया था। तो दोस्तों यहाँ पर अनुदैर्ध्य प्रतिबल और अनुदैर्ध्य विकृति का जो रेशियो होता है, जो अनुपात होता है, वो कहलाता है दोस्तों यंग प्रत्यास्था गुणांक कहलाता है। इसे हम गामा से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं दोस्तों? गामा से, कि प्रत्यास्था की सीमा। अब प्रत्यास्था की सीमा क्या है, इसको भी समझना जरूरी है। तो जैसे देखिए, किसी वस्तु पर जब आप बल लगाते हैं तो अपने स्थिति में परिवर्तन करता है दोस्तों, लेकिन बल को हटा ले तो पुनः वापस आ जाता है, तो प्रत्यास्था का गुण कहलाता है। लेकिन एक ऐसा निश्चित सीमा कि जिससे अधिक बल लगा दे तो वह प्रत्यास्था का मतलब गुण क्या हो जाए, खो दे, है ना, प्रत्यास्था का गुण क्या हो जाए, समाप्त हो जाए, तो वो दोस्तों कहलाता है प्रत्यास्था की सीमा। समझ रहे ना? मतलब जैसे आप एक निश्चित बल, जैसे गुब्बारे पे आप बल लगा रहे हैं, गुब्बारे पे बल लगाते रहेंगे, मतलब हवा भरते जाएँगे कि ऐसी स्थिति आएगी दोस्तों कि एक मतलब उसका तनाव ज्यादा हो जाएगा और अपने मूल स्थिति पर नहीं आएगा, गुब्बारा फट जाएगा। तो ये दोस्तों उसकी प्रत्यास्था की सीमा से अधिक हो गया। तो एक निश्चित सीमा तक जिसका उसका प्रसार हो सकता है, और दोस्तों उससे अधिक बल लगाने से, मतलब उस पर अधिक कार्य करने से उसका प्रत्यास्था का गुण क्या हो जाए, समाप्त हो जाए, तो वह जो सीमा होता है प्रत्यास्था की सीमा कहलाती है। तो प्रत्यास्था की सीमा के अंतर्गत अनुदैर्ध्य प्रतिबल और अनुदैर्ध्य विकृति के अनुपात को हम यंग प्रत्यास्था गुणांक कहते हैं। इसे दोस्तों किससे प्रदर्शित करते हैं, तो कैपिटल वाई से। ये कैपिटल वाई है आपका, कैपिटल वाई से प्रदर्शित करते हैं। तो यंग प्रत्यास्था गुणांक बराबर होता है दोस्तों अनुदैर्ध्य प्रतिबल बटे अनुदैर्ध्य विकृति। माना मान के चलते हैं कि चालक तार है आपके पास जिसकी प्रारंभिक लंबाई दोस्तों कितना है, कैपिटल एल है ना, और दोस्तों लंबाई परिवर्तन कितना हो जाता है, स्मॉल एल। या हम ऐसा भी कह सकते हैं आपके पास एक चालक तार है, है ना, उस पर हम क्या लगा रहे हैं, बल लगा रहे हैं, उसके अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल ए है जिस पर हम बल लगा रहे हैं, तो उसकी लंबाई में परिवर्तन कितना हो जाता है दोस्तों, कितना हो जाता है, स्मॉल एल। तो मैं यहाँ पर कहूं कि अनुदैर्ध्य प्रतिबल कितना हुआ, अनुदैर्ध्य, अनुदैर्ध्य प्रतिबल, अनुदैर्ध्य प्रतिबल दोस्तों तो क्या है, प्रतिबल एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल, ये अनुदैर्ध्य प्रतिबल कहलाता है। मैं बात करूं अनुदैर्ध्य विकृति की, विकृति की तो दोस्तों क्या होता है, प्रारंभिक लंबाई नीचे होता है, लंबाई में परिवर्तन ऊपर, मतलब लंबाई में परिवर्तन बटे प्रारंभिक लंबाई। अब कुछ भी नहीं है, अपन बाई का मान निकालना चाहते हैं, तो दोस्तों यहाँ पर मैं रख दूं अनुदैर्ध्य प्रतिबल के जगह, तो प्रतिबल बल बटे क्षेत्रफल है ना, और दोस्तों स्मॉल एल बटे कैपिटल एल। क्या होता है कि जब इसको पक्षांतर करेंगे दोस्तों तो अंश का हर नीचे जाता है और हर का हर ऊपर जाता है, तो ये एल हो गया और एल नीचे है ये, तो ये हो गया दोस्तों आपका आ, किसका फार्मूला आ गया दोस्तों, तो ये आ गया आपका यंग प्रत्यास्था गुणांक का, ठीक है। तो ये हो सकता है आगे यूज हो आपको, और तो इसको आप लोग तैयार कर लीजिए, ठीक है। चलिए दोस्तों सेकेंड नंबर अपन को देखना है आयतन प्रत्यास्था गुणांक।
और हाँ दोस्तों, एक चीज और यहाँ पर, यदि मैं इससे आपसे विमीय सूत्र पूछूं तो विमीय सूत्र भी आप परेशान मत होना, क्योंकि दोस्तों विमीय सूत्र आसानी से निकाल सकते हो और मात्रक भी। कैसे, देखिए ये एल से एल कट जाएगा, बचेगा बल, बल का मात्रक होता है न्यूटन और क्षेत्रफल का मीटर स्क्वायर, तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर दोस्तों इसका मात्रक हो गया है ना, ऐसा ही मात्रक। और विमीय सूत्र दोस्तों वही हो गया एम एल के पावर माइनस वन टी के पावर माइनस टू, ठीक है। ये चीजें भी आपको क्लियर होना चाहिए ताकि आपको दिक्कत ना हो सके आगे समझने में। तो ये रहा दोस्तों आयतन प्रत्यास्था गुणांक। अब अपना टॉपिक है आयतन प्रत्यास्था गुणांक, इसको समझेंगे। सबसे पहले परिभाषा समझते हैं दोस्तों कि प्रत्यास्था की सीमा में है ना अभिलंब प्रतिबल तथा आयतन विकृति के अनुपात को दोस्तों उस वस्तु के पदार्थ का आयतन प्रत्यास्था गुणांक कहते हैं। अनुदैर्ध्य प्रतिबल, सॉरी अभिलंब प्रतिबल, अभिलंब प्रतिबल क्या होता है दोस्तों? तो आप लोग परिभाषा पढ़े होंगे कि जब आपके पास एकांक क्षेत्रफल का आयतन एकांक हो, तो यहाँ दोस्तों अभिलंब प्रतिबल जो होता है आयतन में परिवर्तन से संबंधित होता है कि आपका जो अभिलंब प्रतिबल होगा और उसके आयतन में कितना परिवर्तन होगा। चीजें समझेंगे थोड़ा सा, क्योंकि दोस्तों आयतन के साथ साथ परिवर्तन से दाब पर परिवर्तन होता है, ठीक है ना। तो चीजें समझिए थोड़ा सा कि माना मान के चलता हूं दोस्तों, जैसे पहले तो परिभाषा आप लोगों को पता हो गया कि दोस्तों ये जो के होता है वो अभिलंब प्रतिबल और आयतन विकृति के अनुपात के बराबर होता है। और जो दोस्तों ये आपका अभिलंब प्रतिबल है ना, वो आयतन परिवर्तन से दोस्तों दाब में परिवर्तन होता है। तो अभिलंब प्रतिबल, प्रतिबल बल लगाएंगे मतलब दाब लगाएंगे तो दाब में परिवर्तन, दाब में परिवर्तन। यदि दोस्तों दाब आपके पास परिवर्तित होकर P plus del P है और प्रारंभिक कितना दोस्तों P है, तो घटाएंगे तो कितना परिवर्तन कहलाएगा डेल P। ये डेल P क्या है दोस्तों, दाब में परिवर्तन। थोड़ा समझिए, माना आपके पास एक क्या है दोस्तों पिस्टन युक्त पात्र है, इस पे गैस भरा हुआ है। क्या भरा हुआ है, गैस भरा हुआ है, जिस पर दोस्तों दाब P आरोपित है और गैस का आयतन भी है। लेकिन दोस्तों जैसे हम दाब बढ़ाएंगे तो आयतन में क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। आयतन में क्या हो जाती है, कमी हो जाती है, याद रखिएगा। तो आयतन में कमी हो गई दोस्तों दाब बढ़ाने से, तो दाब में कितना परिवर्तन हुआ मेरे भाई, वो अभिलंब प्रतिबल के बराबर होगा, क्योंकि लंबवत कितना बल लगा रहे हैं वही तो प्रतिबल कहलाता है। तो दाब यहाँ पे लग रहा है तो दाब में वृद्धि दोस्तों अभिलंब प्रतिबल कहला गया। आयतन में परिवर्तन होता है ऐसा नहीं है। जैसे देखिए आयतन विकृति हम निकालेंगे तो आयतन विकृति कहलाता है क्या, आयतन विकृति इजी है यार। आयतन विकृति क्या कहलाता है कि आयतन में कितना परिवर्तन हो रहा है, आयतन में कितना परिवर्तन हो रहा है, आयतन में परिवर्तन दोस्तों। और प्रारंभिक आयतन क्या था आपका, प्रारंभिक आयतन क्या था, प्रारंभिक आयतन भी यहाँ पर रिलेट रख रहा है, प्रारंभिक आयतन। तो चीजें समझी, हमने क्या कहा, यहाँ पर दाब P लगाया तो P लगाने से आयतन में कमी हो जाती है। ये तो क्लियर है आप लोगों को भी कि किसी भी पिस्टन द्वारा हम दाब बढ़ाते हैं तो उसकी आयतन में क्या होती है, कमी होती है। तो देखिए आयतन में परिवर्तन, अंतिम आयतन V माइनस डेल भी है और दोस्तों प्रारंभिक आयतन भी है और प्रारंभिक आयतन भी है।
तो देखिए यहाँ से भी से भी कट जाएगा, माइनस डेल बी बटे भी बचेगा। तो बस के बहुत इजी से निकाल सकते हो कि अभिलंब प्रतिबल बटे दोस्तों आयतन विकृति। तो अभिलंब प्रतिबल डेल पी आ गया और दोस्तों ये कितना है डेल भी अपान भी, भी को ऊपर ले जाओ क्योंकि हर का हर ऊपर जाएगा, तो भी डेल पी अपान दोस्तों डेल भी और माइनस कर दे। ये दोस्तों आपका फार्मूला आ चुका है किसका दोस्तों, आयतन प्रत्यास्था गुणांक का। किसका आया, आयतन प्रत्यास्था गुणांक का। ठीक है, इतना क्लियर हो गया दोस्तों। बस एक और समझना है दृढ़ता गुणांक, उसको भी देख लीजिए। और हाँ दोस्तों अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। तो ये रहा दोस्तों आपका दृढ़ता गुणांक और इसकी परिभाषा पहले समझते हैं। प्रत्यास्था की सीमा के अंतर्गत अपरूपण प्रतिबल तथा अपरूपण विकृति के अनुपात को दोस्तों उस पदार्थ के दृढ़ता गुणांक कहते हैं या उस पदार्थ का दृढ़ता गुणांक कहते हैं। अब इसका परिभाषा ईजी है दोस्तों, दृढ़ता गुणांक, दृढ़ता गुणांक, दृढ़ता गुणांक है क्या दोस्तों, अपरूपण प्रतिबल, अपरूपण प्रतिबल, प्रतिबल दोस्तों बटे अपरूपण विकृति, अपरूपण विकृति, और इन दोनों का अनुपात दोस्तों कहलाता है क्या अपना दृढ़ता गुणांक। ठीक है, इसे ईटा से प्रदर्शित करते हैं, ईटा से प्रदर्शित करते हैं। अब देखिए अपरूपण प्रतिबल है क्या, अपरूपण प्रतिबल दोस्तों एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल है, बट दोस्तों अपरूपण विकृति कितना है, मतलब किसी वस्तु को हम उसके समानांतर कितना परिवर्तन हो रहा है वो थीटा के बराबर होता है, और इसका एक्चुअल में वैल्यू दोस्तों एफ पी ए अपान थीटा हो जाता है। यही दोस्तों दृढ़ता गुणांक आ गया। ठीक है, तो इतना परिभाषा इसको समझे और बाकी दो चीजें तो आप लोग समझ लिए, यंग प्रत्यास्था गुणांक और आयतन प्रत्यास्था गुणांक। और दोस्तों सारी चीजें क्लियर हो गया हो तो जरूर लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।